सुचित सरकार भारती सिनेमा के सबसे अनोखी और क्रियेटिव फिल्म मेकर में से एक है उनकी फिल्मों के सिर्शक हमेशा कुछ अलग और यादगार होते हैं जैसे विक्की डोनल, पीकू, पिंक, अक्टूबर और मदरास कैफे हर फिल्म का नाम ना सिर्फ दर्शकों की जिग्यासा को बढ़ाता है बलकि उनकी कहानी और भावना का भी संकेत देता है अब सुचित सरकार एक बार फिर एक अनूठी फिल्म लेकर आ रहे हैं जिसका शीर्शक भी उतना ही दिल्चस्प है इस फिल्म में सुचित सरकार अपने फिल्मों में गहरे भावातमक पहलूं को उकिरने के लिए जाने जाते हैं और आई वांट टू टॉक भी इस परंपरा के कायम रखती नजर आ रही है अनाउंस्मेंट वीडियो ने पहले से ही दर्शकों की दिलों में उत सुकता भर दी है ये छोटा सा वीडियो नाकेवल स्मार्ट और अलग है बलकी इसमें कुछ ऐसे पल भी है जो दिल को छू जाते हैं इससाब जलकता है कि फिल्म में इमोशन की भरमार होने वाली है सुझित की फिल्म में अपने शशक्त सामाजिक संदेशों और गहरी मानवी भावनाओं के लिए प्रसित्य है उनकी हर फिल्म में कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो दर्शकों को साथ एक खास कनेक्शन बना लेता है शाद यही वचा है कि उन्होंने अपने करियर में 13 नैशनल अवाल्ड चीते हैं उनकी हर फिल्म एक गहरे संदेश के साथ आती है जो ना केवल भारते दर्शकों को बलकि अंतराश्टी इस तरपर भी लोगों को प्रभाविद करती है I Want To Talk सुधि सरकार की फिल्मों की इसी परंपरा को आगे बढ़ाती है इस फिल्म में अभिशेक बच्चन एक ऐसी किरदार में नजर आएंगे जो उनकी पिछली फिल्मों से बिलकुल अलग है अभिशेक के फैंस के लिए ये एक खास मौका होगा क्योंकि वे लंबे समय के बाद एक ऐसी फिल्म में दिखने वाले हैं जिसमें उनका किरदार बेहत खास और दिलचस्प है आखरी बार अभिशेक को फिल्म घूमर में देखा गया था जिसमें उनकी एक्टिंग को काफी सरहा गया था अब आई वान्टो टॉक में उनकी वापसी दर्शकों के लिए भी रोचात्मक होगी फिल्म के बारे में और ज्यादा जानकारी तो रिलीज के करीब आने पर ही मिलेगी लेकिन इतना तैह है कि ये फिल्म सुझित सरकार की बाकी फिल्मों की तरह ही दिल को चूने वाली और सोचने पर मजबूर करने वाली होगी I want to talk 22 नमंबर को रिलीज होने जा रही है और इसकी अनाउस्मेंट के बाद से ही दर्शकों में इसको लेकर काफी उत्सा है झाल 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 फुझैबाओंश झाल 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 होगी